हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Gadgets Era यूट्यूब चैनल में। आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक portable bluetooth speaker की, जो है Zebronics Zeb music bomb X. Video में आगे बढ़ने से पहले अगर आपको गैजेट से रिलेटेड वीडियो पसंद है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबाइए ताकि हमारे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। बात करें बॉक्स की, तो बॉक्स के चारों तरफ आपको इस स्पीकर के फीचर्स मेंशन देखने को मिलते हैं और zebronics की ब्रांडिंग देखने को मिलती है। बॉक्स में आपको speaker, charging cable, metal hook और यूज़र मैनुअल देखने को मिलता है। बात करें इस स्पीकर की, तो यह स्पीकर आपको प्लास्टिक बिल्ड के साथ देखने को मिलता है, जिसके आगे और पीछे साइड आपको मेटल का मेश देखने को मिलता है। इसके नीचे साइड आपको टीएफ कार्ड स्लॉट दिया गया है, जिसमें आप बत्तीस जीबी तक का मेमोरी कार्ड लगा सकते हैं और इसी के ठीक बगल में आपको ऑक्स पोर्ट दिया गया है और इसके बगल में आपको टाइप सी पोर्ट दिया गया है, जिससे आप इस स्पीकर को चार्ज कर सकते हैं और उसके बगल में आपको चार्जिंग इंडिकेटर भी दिया गया है। इस स्पीकर के ऊपर साइड आपको प्ले पॉज का बटन दिया गया है, जिसके बगल में आपको वॉल्यूम डिक्रीज करने का बटन दिया गया है, जिसको लॉन्ग प्रेस करके आप अपने प्रीवियस सॉन्ग पे भी जा सकते हैं। इसके बगल में आपको पावर बटन दिया गया है। इसी पावर बटन की मदद से आप इस स्पीकर में मोड को भी चेंज कर सकते हैं। इसके बगल में आपको वॉल्यूम इंक्रीज करने का बटन दिया गया है और इसी बटन को देर तक प्रेस किए रहने पर आप सॉन्ग को नेक्स्ट भी कर सकते हैं। इसके ठीक बगल में आपको RGB का बटन दिया गया है, जिसकी मदद से आप RGB को कंट्रोल कर सकते हैं और इस बटन को लगातार दो बार प्रेस करने से RGB को ऑफ या ऑन भी कर सकते हैं। इस स्पीकर के अंदर 45 एम एम के दो स्पीकर लगे हुए हैं, जो कि 20 वाट के टोटल आउटपुट पे वर्क करते हैं। इसमें कनेक्टिविटी के लिए आपको ब्लूटूथ 5.0 का सपोर्ट दिया गया है और इसी के साथ इसमें ऑक्स इनपुट का भी सपोर्ट है। इसमें आपको माइक्रो एसडी कार्ड और एफएम का भी सपोर्ट दिया गया है, जिससे आप इसमें बिना फ़ोन के भी Music सुन सकते हैं। इस स्पीकर में माइक्रोफोन भी दिया गया है, जिसकी मदद से आप अपने स्मार्टफोन को कनेक्ट करके इससे कॉलिंग भी कर सकते हैं। यह speaker I P X seven waterproof है, जिसकी वजह से थोड़े बहुत पानी से यह स्पीकर ख़राब नहीं होगा। अब बात करें RGB की, तो इसमें आपको 9 RGB मोड दिए गए हैं, जो कि Music के अकॉर्डिंग रिस्पॉन्स भी करते हैं। चलिए जल्दी से इसका एक साउंड टेस्ट कर लेते हैं।
जैसा कि आप लोगों ने सुना, इसका वॉल्यूम आपको लाउड देखने को मिलता है और इसका बेस भी आपको अच्छा देखने को मिलता है। बैटरी की बात करें तो इसमें आपको 4000 हज़ार की बड़ी बैटरी देखने को मिलती है, जो कि 70% वॉल्यूम पर RGB ऑन करके आपको 11 से 12 घंटे तक का प्लेबैक दे देता है। वहीं RGB ऑफ करके इसमें आपको 16 से 17 घंटे तक का बैटरी बैकअप देखने को मिलता है। चार्जिंग टाइम की बात करें तो इसे फुल चार्ज होने में अप्रॉक्स चार घंटे का टाइम लगता है, लेकिन इस स्पीकर को आप चार्जिंग में लगाकर भी Music का आनंद ले सकते हैं। प्राइस की बात करें तो यह आपको ऑनलाइन दो हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये का देखने को मिलता है, लेकिन ऑफर के दौरान इसका प्राइस 2000 के नीचे आ जाता है। इस स्पीकर को खरीदने के लिए एक अच्छी डील हो जाती है। इस स्पीकर में आपको तीन कलर ऑप्शन दिए गए हैं और इसी के साथ आपको दो मॉडल दिए जाते हैं, जिसमें से एक एफएम सपोर्ट के साथ आता है और दूसरा बिना एफएम सपोर्ट के। अब बात करें यह स्पीकर आपको लेना चाहिए या नहीं, तो अगर आपका बजट दो से ढाई हज़ार का है और आप एक ऐसा स्पीकर चाहते हैं जिसमें आपको अच्छा बेस, वॉल्यूम और RGB लाइट देखने को मिले, तो यह आपके लिए एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है, क्योंकि इस प्राइस रेंज में कम ही ऐसे स्पीकर हैं जिसमें आपको RGB लाइट और 20 वाट का स्पीकर देखने को मिलता है। इस स्पीकर में आपको TWS का सपोर्ट नहीं देखने को मिलता है, जिससे आप इसी तरह के स्पीकर को एक साथ कनेक्ट नहीं कर सकते हैं। दोस्तों बस इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक करें, इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि यह चैनल जल्दी ग्रो करे। और अगर आपका इस स्पीकर से रिलेटेड कोई भी सवाल हो तो नीचे कमेंट करना ना भूलें। और अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं या फिर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलें।